Welcome to electricalhub. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Newton Rapson Method से एक क्वेश्चन। अगर आपको numerical analysis सब्जेक्ट से और टॉपिक्स के वीडियोस देखने हैं तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप और भी वीडियोस को देख सकते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो यहाँ पर क्वेश्चन है, evaluate root twelve to four decimal places by using Newton's Raphson iterative method. ठीक है, तो चलिए सॉल्यूशन पे आते हैं। यहाँ पे सपोज करते हैं गिवन हमें है x is equal to root twelve. ठीक है, अब देखिए दोनों साइड का अगर स्क्वायर कर देंगे तो क्या हो जाएगा, x square is equal to twelve, और फिर ट्वेल्व को इस साइड ट्रांसफर करेंगे तो मिलेगा x square minus twelve is equal to zero. ठीक है, इसको इक्वेशन वन दे देते हैं। Hence the value of root twelve is the root of the equation one. ठीक है, इस इक्वेशन का रूट होगा कौन सा, रूट ट्वेल्व। अब let f x is equal to x square minus twelve. ठीक है, इसको हम एफ एक्स के इक्वल में फंक्शन ले रहे हैं, तो इसको अगर एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में तो हमें क्या मिलेगा, एफ डैश एक्स मिलेगा। एफ डैश एक्स मिला हमें टू एक्स। ठीक है, अब देखिए Newton Rapson Method के बारे में देख लेते हैं। Newton Rapson Method का फॉर्मूला क्या होता है, बहुत इजी फॉर्मूला है, x n plus one is equal to x n minus f x n upon f dash x n. ठीक है, यहाँ पर देखिए एफ एक्स एन और एफ डैश एक्स एन की वैल्यूज को पुट कर देते हैं यहाँ पर, यहाँ से और यहाँ से, तो क्या हो जाएगा देखिए x n minus x n का square minus twelve upon two x n. ठीक है, इसको अब एलसीएम लेकर थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे और टू को अगर कॉमन लेंगे वन बाई टू को, तो देखिए one by two into x n plus twelve by x n मिलेगा। ठीक है, अगर आपको सिंप्लीफाई नहीं करना है तो अगर बाद में आप वैल्यूज को पुट कर सकते हैं या फिर पहले से सिंप्लीफाई कर लीजिए तो और ज्यादा इजी हो जाएगा। तो इसको हमने सिंप्लीफाई कर लिया है। ठीक है, अब देखिए ये जो हमारे पास फंक्शन है एफ एक्स, इसमें हम जीरो वन टू पुट करके देखते हैं एक्स के प्लेस पे। तो देखिए पहले पुट किए जीरो तो f zero is equal to मिला माइनस ट्वेल्व यहाँ से, और एफ वन पुट किए, जब वन पुट किए एक्स के प्लेस पे तो एफ वन मिला माइनस इलेवन, एफ टू मिला माइनस एट, एफ थ्री मिलेगा माइनस थ्री और एफ फोर मिलेगा फोर। ठीक है, तो अब यहाँ पर ध्यान देंगे बाकी सारी वैल्यूज तो देखिए यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर प्लस मिला। ठीक है, प्लस में मिला।
तो यहाँ देखिए ये माइनस था एफ थ्री और एफ फोर जो है प्लस है, तो यहाँ पर देखिए माइनस वैल्यू से प्लस वैल्यू में साइन चेंज हुआ है, ठीक है। तो अगर साइन चेंज होगा तो उस बीच में हमको हमारा रूट मिलकर आएगा, ठीक है, जहाँ पर भी या तो प्लस से माइनस या तो माइनस से प्लस होगा तब। तो लिखेंगे so that root of x square minus twelve is equal to zero lies between three and four, ठीक है। अब देखिए इस तीन और फोर के बीच तो हमारा तीन और चार के बीच हमारा रूट रहेगा, ये तो हमें पता चल गया है। अब हम अप्रोक्सीमेशन लगाएँगे, ठीक है। फर्स्ट अप्रोक्सीमेशन लेते हैं, तो फर्स्ट अप्रोक्सीमेशन में put n is equal to zero, ठीक, क्योंकि हमें एक्स वन निकालना है। एक्स वन निकालने के लिए हमें जो फॉर्मूला है, अगर इसमें n is equal to zero put करेंगे तो ये एक्स वन हो जाएगा, है ना। X one is equal to n के प्लेस पे जीरो रखना है और take x zero is equal to three, initially three लेकर चल रहे हैं। यहाँ पर सबकी वैल्यूज को पुट करेंगे, देखिए इसको यूज नहीं करेंगे हम, इसको और इसको यूज करेंगे, ठीक है। तो x one is equal to हो जाएगा one by two x zero, x n, n के प्लेस पे जीरो पुट करना है तो x zero plus twelve upon x zero is equal to हो जाएगा। देखिए सबकी वैल्यूज को पुट कर देते हैं, एक्स जीरो क्या है, थ्री है हमारे पास, तो एक्स जीरो के प्लेस पे थ्री पुट किया यहाँ पर और यहाँ पर, ठीक है। इसको आप कैलकुलेटर से सॉल्व कर लेंगे तो ये निकल कर आएगा थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। अब देखते हैं सेकेंड अप्रोक्सीमेशन। सेकेंड अप्रोक्सीमेशन में क्या करेंगे, put n is equal to one. जब वन पुट करेंगे तो यहाँ जब वन पुट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक्स टू हो जाएगा, ठीक है। तो x two is equal to one by two और जो एक्स एन है वो क्या हो जाएगा, एक्स, एक्स वन, तो x one plus twelve upon x one. यहाँ से देखिए, ठीक है, इसको याद रखना है आपको, इसको, इसको सिंप्लीफाई करके हम ये निकाल लिए हैं, ठीक है। अब देखिए एक्स वन की जहां जहां वैल्यूज हैं वहां पुट कर देंगे, तो x two is equal to होगा one by two three point five plus twelve upon three point five. इसको फिर से कैलकुलेटर से सॉल्व करेंगे हम, ठीक है। देखिए ध्यान से रखेंगे कैलकुलेटर में वैल्यूज को, और याद रखेंगे कि अगर जो वैल्यूज आता है उसको आप कंसीडर कीजिए डेसिमल के बाद थ्री टू फोर प्लेसेस तक, तो आपको एक्यूरेट आंसर मिलकर आएगा, ठीक है। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो मिलेगा थ्री पॉइंट फोर सिक्स फोर। यहाँ क्या मिला था, थ्री पॉइंट फाइव मिला था, अभी मिला है थ्री पॉइंट फोर सिक्स फोर, ठीक है। अभी भी देखिए ये दोनों आंसर मैच नहीं कर रहे हैं, तो हमको थर्ड अप्रोक्सीमेशन करना पड़ेगा। तो चलिए थर्ड अप्रोक्सीमेशन करते हैं। थर्ड अप्रोक्सीमेशन इसमें क्या करेंगे, put n is equal to two, तो यहाँ क्या आ जाएगा, एक्स थ्री आ जाएगा, है ना। और take x two is equal to three point four six four, तो यहाँ से हमने एक्स टू निकाल लिया है थ्री पॉइंट फोर सिक्स फोर, उसको यहाँ पुट कर देंगे, ठीक है, यहाँ पुट करेंगे सबकी वैल्यूज को और कैलकुलेटर से फिर से इसको सॉल्व करेंगे तो मिलेगा हमें थ्री पॉइंट फोर सिक्स फोर one. अभी देखिए एक्स टू और एक्स थ्री को मैच कीजिए, डेसिमल के बाद थ्री प्लेसेस तक हमारा जो आंसर है वो मैच कर रहा है, ठीक है, दोनों का आंसर। तो इसका मतलब जो हमारा रूट होगा वो होगा थ्री पॉइंट फोर सिक्स फोर, क्योंकि ये दोनों मैच कर रहा है। और आगे हमें अप्रोक्सीमेशन नहीं करना है, फोर्थ अप्रोक्सीमेशन हम नहीं करेंगे, क्योंकि हमें जो आंसर मिल रहा है एक्स टू और एक्स थ्री का वो सेम मिल रहा है, ठीक है। तो इसका जो रूट होगा वो थ्री पॉइंट फोर सिक्स फोर होगा, ठीक है, ये हमारा आंसर होगा, फाइनल आंसर। तो इस तरह आपको Newton Rapson Method से रूट डिटरमाइन करना है। Thanks For Watching.